Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. तो बेटा यहाँ पर हम नाइन्थ क्लास की वर्कशीट की बात करेंगे 33, जो कि 24 तारीख के हिसाब से है। अगर आपको वीडियो solution पसंद आए तो चैनल को ज़रूर subscribe कीजिएगा। यहाँ पर ज्ञान ने कहा कि दीदी, जिज्ञासा दीदी, is blood also a type of tissue? तो ज्ञान को जिज्ञासा दीदी ने बताया those tissues जिनके सेल्स लूजली स्पेस्ड होते हैं और एम्बेडेड होते हैं एक इंटरसेलुलर मैट्रिक्स में, उसे कनेक्टिव टिश्यू कहते हैं। और ब्लड भी एक टाइप है कनेक्टिव टिश्यू का, जिसमें दो टाइप हैं, एक सेलुलर कंपोनेंट और एक मैट्रिक्स। ये जो मैट्रिक्स है ये जेली भी हो सकती है, फ्लूइड या डेंस भी हो सकती है। कनेक्टिव टिश्यू ब्लड हो सकती है, बोन हो सकती है, कार्टिलेज, लिगामेंट, टेंडन, एरोलर और एडिपोज। अगर मैं ब्लड की बात करूँ तो इसमें एक लिक्विड मैट्रिक्स होती है जिसको हम प्लाज्मा कहते हैं, जो कि एक येलोइश फ्लूइड है जिसमें तीन डिफरेंट टाइप के सेल हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट। ये फ्लो करता है और ट्रांसपोर्ट करता है गैसेस को, जैसे कि O2, CO2 वगैरह को, from one part of body to another. जिज्ञासा दीदी, हम किसी स्टिमुलस से कैसे रिस्पॉन्ड करते हैं? तो दीदी ने कहा कि ऐसा करने के लिए हमारे पास नर्वस टिश्यू होता है जिससे इंफॉर्मेशन एक से दूसरे टिश्यू तक पहुंचाई जाती है। नर्वस टिश्यू, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड और जो इनसे जुड़ी नर्व्स हैं वो सब मिलकर all composed of nervous tissues. Function unit जो नर्वस टिश्यू की होती है वो न्यूरॉन होती है, जिसमें एक एक्सॉन होता है, बहुत सारे डेंड्राइट्स होते हैं, न्यूक्लियस होता है, जो चीज़ें यहाँ पर लिखी गई हैं। हर एक न्यूरॉन में यूजुअली एक लॉन्ग एक्सॉन का स्ट्रक्चर है, जैसे आपको दिख रहा है, बहुत सारे डेंड्राइट्स हैं, बहुत सारे नर्व फाइबर्स जो होते हैं इस तरीके के, वो एक साथ जुड़कर नर्व फाइबर बनाते हैं या नर्व बनाते हैं। Function of neuron, dendrites of one neuron remain in contact with nerve endings of the another neuron, ताकि इम्पल्स जो है डिफरेंट पार्ट ऑफ बॉडी से वो उसे रिसीव कर पाए। और न्यूरॉन्स जो होते हैं उनका काम होता है बॉडी से सिग्नल लेना और बॉडी को सिग्नल देना। What are connective tissues, explain with examples. तो भाई इसमें ये बात हो जाएगी और इसके एग्जाम्पल्स में आप ये लिख देंगे फर्स्ट के आंसर में। What is the main function of nervous tissue, तो भाई इसमें आप ये लिख देंगे कि स्टिमुलस को ट्रांसमिट करना है। डायग्राम ऑफ न्यूरॉन बनाना है तो बेटा उसमें तो ये बना देना है थर्ड में diagram. Name a connective tissue which has a liquid matrix and write its function, तो उसका नाम है ब्लड। और इसका फंक्शन क्या है? उसका फंक्शन ये है कि ट्रांसपोर्ट करना है चीज़ों को इधर उधर। तो ये हो गया फोर का answer. So thank you so much for watching the video friends. Please subscribe to our channel, keep supporting us.